बूड मॉर्णिंग डियर आज का हिंदुस्तान संपाद किये समय सुरू हो रही है थोड़ी दिर में स्टार्ट दुनिया के दूसरे कई समाजों की तरह भारत में भी यही माना जाता है कि किसी परिवार के लिए सबसे अच्छी खबर वह होती है जब वहां संतान जन्म लेती है इस लिहाज से देखे तो एक जन्वरी को देश के जिन 16385 परिवारों में किलकारी गुंजी उनके लिए नया साल एक नई खुसी लेकर आया होगा बेसक इसने उन्हें नई जिम्मेदारियों का अहसास भी कराया होगा लेकिन उन सब परिवारों की नीजी खुसी से निकला यह संजुक्त आंकडा जब एक देश के रूप में हमारे सामने आता है तो एक अलग ही कहानी बनती है युनिसेफ ने एक जन्वरी को जन्म लेने वाले बच्चों के जो आंकड़े जारी किये हैं उनकी सबसे खास बात यह है कि उस दिन सबसे चायदा बच्चों ने भारत में ही जन्म लिया चीन का नंबर दूसरा है लेकिन इस मामले में वह भारत से पीछे ही नहीं बहुत पीछे रह गया हर उपलब्धी गर्व करने लायक नहीं होती इतने पीछे चले जाने पर हो सकता है चीन जरूर गर्व कर रहा हो चीन की आबादी अभी भी भारत से अधिक है लेकिन वह आबादी में बृधी की दर को भारत से लगभग आधा नीचे लाने में कामियाब रहा है अगर हम दोनों देशों की आबादी में बृधी दर के गराप को देखे तो चीन की सफलता को आसानी से समझा जा सकता है अगर हम 1970 के दसक से थोड़ा पहले देखे तो चीन की जनसंख्या बृधी दर तीन फिसदी के आसपास पहुँच गई थी जबकि भारत की बृधी दर दो फिसदी से कुछ उपर थी लेकिन पिछली लगभग आधी सदी में चीन ने जनसंख्या बृधी दर को नियंत्रित करते हुए 0.6 फिसदी तक पहुचा दिया जबकि भारत के मामले में यह दर 1.1 फिसदी के आसपास ही टिकी हुई है दुनिया भर में हुई अब आवादी के अध्यन बताते हैं कि हर समाज में जनसंख्या के बढ़ने का एक पैटर्न होता है आवादी का ग्राफ एक समय तक लगतार उठने के बाद गिरना सुरू कर देता है इस समय भारत और चीन दोनों की ही आवादी गिरावट वाले दोर में है फर्क इतना है कि भारत की जनसंख्या में यह गिरावट आवादी के गनीत के हिसाब से हो रही है इसलिए सुस्त और धीमी है जबकि चीन में यह गिरावट के प्राकृतिक गनीत को मात दे रही है क्योंकि इसमें चीन की सरकारों के सगन प्रियास भी अपना असर डाल रहे हैं इसे दूसरे सब्दों में कहा जाए तो आवादी नियंतरन के मामले में जहां चीन कामियाब रहा है भारत की नकामी उसे मूह चिड़ा रही है युनी सेफ ने जो आंकड़ा दिया है वह एक दीन का है इसे अगर हम आवसत मान ले तो इस साल देश में दो करोर पैतालिस लाक बच्चे पैदा होंगे यानि करिव आस्ट्रेलिया के कुल जमा आवादी के जितने यह मामला सिर्फ कड़ोरो बच्चों के जन्म काही नहीं है यह उनके लिए जरूरी संसाधन जुटाने की चुनोती का भी है हमारी आवादी की सघंता दूसरे देशों के मुकावले पहले ही काफी अधिक है और ग्लोबल वार्मिंग के दौर में अगर यह आगे भी बढ़ती रहती है तो इससे पैदा होने वाली समस्याएं हमें कई तरह से परिसान करेंगी हमारे लिए यह चिन्ता की बाद इसलिए भी है कि हम अपनी मौझूदा आवादी का पेट भरने में ही धेर सारी कठिनाईयों का सामना कर रहे हैं बेरोजगारी हमारे लिए सबसे बड़ा सिरदर्द है इसके साथ ही यह चिन्ता की बाद इसलिए भी है कि अब अबादी नियंतरन की चर्चा भी देश में बंद हो चुकी है